देश में कोरोना के खिलाफ जंग के सबसे बड़े हथियार वैक्सीन का बड़े स्तर पर इस्तेमाल किया जा रहा है। यानी देश में रोजाना लाखों लोगों को कोरोना वैक्सीन लगाई जा रही है। देश में अब तक करीब 21 करोड़ अट्ठावन लाख लोगों को वैक्सीन लग चुकी है। देश में इस वक्त ऑक्सफोर्ड यूनिवर्सिटी और सीरम इंस्टीट्यूट की कोविशील्ड, भारत बायोटेक की कोवैक्सीन और रूस की स्पुतनिक वी को मंजूरी मिली है। वैक्सीन की इन सब खबरों के बीच बड़ा सवाल है कि वैक्सीन से आखिर आपको कितने दिनों तक कोरोना से लड़ने की ताकत मिलती है, यानी आप तय समय पर वैक्सीन के दोनों डोज लेने के कितने दिनों तक कोरोना से सुरक्षित रहेंगे। विश्व स्वास्थ्य संगठन की डॉक्टर कैथरीन ओब्रायन के मुताबिक पहली डोज लेने के दो हफ्ते बाद से शरीर में इम्यूनिटी बननी शुरू होती है, लेकिन दूसरी डोज लेने के बाद इम्यूनिटी और भी मजबूत हो जाती है। वैक्सीन से बनी इम्यूनिटी कब तक रहती है? वैज्ञानिकों के मुताबिक अभी तक ये बात स्पष्ट नहीं है कि वैक्सीन के दोनों डोज लेने के बाद बनी इम्यूनिटी कब तक रहती है। डॉक्टर कैथरीन के मुताबिक हमें अभी तक नहीं पता है कि वैक्सीन से बनी इम्यूनिटी कब तक रहती है। इसके बारे में पूरी जानकारी मिलने में अभी थोड़ा वक्त लगेगा। उन्होंने कहा, हम टीकाकरण करवा चुके लोगों पर नजर रख रहे हैं। हम देख रहे हैं कि इन लोगों में समय के साथ इम्यूनिटी रहती है और इससे वे बीमारी से बचे रहते हैं। इसलिए हमें वाकई कुछ समय तक इंतजार करना होगा, जिससे हमें पता चलेगा कि वैक्सीन कब तक प्रभावी है। जहां तक अभी तक मिली जानकारी की बात है कि फाइजर वैक्सीन की दो डोज के बाद वैक्सीन का प्रभाव छह महीने या इससे ज्यादा दिनों तक रहता है। इसी तरह मॉडर्ना वैक्सीन की भी दूसरी डोज के बाद एंटीबॉडी छह महीने तक रहती है। भारत में जो कोविशील्ड वैक्सीन लग रही है, इससे इम्यून सिस्टम एक साल या इससे ज्यादा दिनों तक रह।